सो हेलो गाइज, आज जो हम लोग टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं उसका नाम है Functions. एंड अगर आप लोगों ने इससे पहले रिलेशंस नहीं पढ़ा हुआ है तो आपको ये बिल्कुल समझ नहीं आएगा, इसलिए आप लोगों का रिलेशंस पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और अगर आप पढ़ना चाहते हैं पुराने टॉपिक्स तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में पुराने सारे लिंक्स डाल दिए हैं, आप पहले उन सबको देखिए, उसके बाद ही यहाँ पर आइए। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं अब topic functions. So basically function होता क्या है, पहले तो आपको Definition पता होनी चाहिए। सो, इसकी जो Definition है वो कुछ इस प्रकार की है। Definition बता देता हूँ आपको होता क्या है। Suppose A and B are two sets, मान लेते हैं capital A and capital B जो है वो दो सेट्स है, are two sets, then a relation, a relation small f is known as function if all elements of set A are uniquely related to elements of set B। ठीक है जी, क्या मतलब है इसका मैं आपको अभी एरो डायग्राम वगैरह की मदद से बताता हूँ। पहले तो मैं ये अंडरलाइन कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे लिखा है कि all elements of set A, यानी सेट ए के सारे एलिमेंट्स रिलेट होने चाहिए कैसे, uniquely related to the elements of set B। ये दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि सेट ए के सारे एलिमेंट और किस तरह रिलेट होने चाहिए, यूनिकली रिलेट होने चाहिए। ठीक है, अब मैं आपको एक डायग्राम बना के दिखाता हूँ। सपोज करिए कि सपोज करिए ये पहले हमारे पास एक सेट है, ठीक है, मैं एरो डायग्राम बनाने वाला हूँ, और ये दूसरा सेट है हमारे पास। ठीक, अब इनके अंदर कुछ एलिमेंट्स हैं। लेट से यहाँ पे एलिमेंट है वन टू थ्री फोर, यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स हो गए। यहाँ पे है फाइव सिक्स सेवन एट नाइन। ठीक है जी, तो Definition क्या कहती है, Definition ये कहती है कि पहले सेट के सारे एलिमेंट, इस सेट का नाम क्या है, जो पहला सेट है इसका नाम हमने ए रखा हुआ है, इसका नाम बी रखा हुआ है। ठीक है, तो इन्होंने क्या रखा है कि पहले सेट के सारे एलिमेंट कैसे रिलेट होने चाहिए, दूसरे सेट से यूनिकली रिलेट होने चाहिए। अब क्या मतलब है, देखिए मैं पहले रिलेट कर देता हूँ।
ठीक है, अब चेक करते हैं जो मैंने आपको कंडीशन बताई थी। पहली बात तो ये कहा गया था, पहली कंडीशन ये कही गई थी कि all elements of set A are related, set A के सारे एलिमेंट रिलेट होने चाहिए function होने के लिए। ठीक है, मतलब होता क्या है कि सारे function रिलेशन तो होते हैं पर सारे रिलेशन function नहीं होते हैं, बल्कि मैं, मैंने ये कहा है कि function जो होता है एक स्पेशल तरह का रिलेशन होता है जिसमें दो कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। पहली कंडीशन, पहले सेट के सारे एलिमेंट रिलेट होने चाहिए, दूसरी कंडीशन यूनिकली रिलेट होने चाहिए, यूनिकली रिलेट। अब यूनिकली रिलेट का क्या मतलब है वो भी समझाऊँगा मैं अभी। देखिए सबसे पहले तो पहली कंडीशन चेक करते हैं, क्या पहले सेट के सारे एलिमेंट रिलेट है, तो यस they are related. ठीक है, कंडीशन ट्रू हो गई। दूसरी बात है यूनिकली रिलेटेड। यूनिकली रिलेट का मतलब है जैसे वन है, टू है, थ्री है, फोर है, आप पहले सेट पे किसी भी एलिमेंट पे खड़े हो जाइए, दूसरी तरफ जाने के लिए सिर्फ एक ही रास्ता होगा। ये जो एरो है, ठीक है, जो जैसे वन जो है फाइव से रिलेटेड है, तो मैं एक्चुअली अगर वन पे खड़ा रहा हूँ तो मैं फाइव तक पहुँच रहा हूँ, तो वन से दूसरे सेट पे जाने के लिए एक ही रास्ता है, टू से दूसरे सेट पे जाने के लिए एक ही रास्ता है, थ्री से दूसरे सेट पे जाने के लिए एक ही रास्ता है, फोर से दूसरे सेट पे जाने के लिए एक ही रास्ता है। ठीक है, कहने का मतलब है सेट ए के हर एक एलिमेंट से दूसरी तरफ जाने का रास्ता होना चाहिए, और कैसा होना चाहिए, यूनिकली होना चाहिए। यूनिकली मतलब एक एक रास्ते होने चाहिए हर एक एलिमेंट से। ठीक है, तो ये भी ट्रू हो गया। तो यस, जो ये मैंने अभी बताया था, ये function the above relation is function, जो ऊपर दिया गया रिलेशन है, अबव रिलेशन एफ, रिलेशन का नाम मैंने एफ रखा हुआ है, ये देखिए, is function. ठीक है, अभी थोड़े से और एग्जाम्पल लेंगे तब आपको क्लियर होगा कि बेसिकली function होता क्या है। चलिए एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। ठीक है, ये देख लीजिए, सेकंड एग्जाम्पल ले रहे हैं। यहाँ पे भी हमने एक सेट ले लिया है। ठीक है, ये दूसरा सेट हमने ले लिया है। ठीक है, इसके अंदर कुछ एलिमेंट्स रख लेते हैं। Let's say मैंने यहाँ पे रख दिया फिर से वन टू थ्री फोर, वही एलिमेंट्स यूज़ कर रहा हूँ मैं, कोई दिक्कत नहीं है उससे। फाइव सिक्स सेवन एट नाइन। ठीक है, अभी जैसे कि मैंने वन को रिलेट कर दिया है, मान लीजिए मैंने वन को रिलेट किया है अभी फाइव से, टू को रिलेट कर दिया मैंने सिक्स से, थ्री को रिलेट कर दिया मैंने सेवन से, इतना सा है बस। ठीक है, अभी हमें दो कंडीशन चेक करनी है। All elements of A are related, all elements of A are related होना चाहिए। ठीक है, है क्या, आर रिलेटेड। और दूसरी बात यूनिकली रिलेट होना चाहिए, यूनिकली रिलेटेड।
ठीक है, आप चेक करिए। पहली बात तो क्या सारे रिलेट है? देखिए अगर आप यहाँ पे चेक करेंगे तो यहाँ पे जो फोर है, जो फोर्थ एलिमेंट है फोर, वो रिलेटेड नहीं है। तो all elements of set A are uniquely related, पहला ही गलत हो गया है, पहला गलत हो गया तो अगला चेक भी नहीं करना है। तो द अबव, ठीक है, ये सेट ए है, ये सेट बी है, सेट का नाम कुछ भी हो सकता है, एक्स और वाई भी हो सकता है, है ना। The above relation F is not a function. ठीक है, अगला एग्जाम्पल मैं दूं इससे पहले मैं आपको आ, आप लोगों से चाहूँगा कि आप लोग ट्राई करेंगे इसको। ठीक है, तो देखते हैं ज़रा, चलिए देखते हैं। तो अगला एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, देखिए ज़रा। लेट्स से ये हमारे पास एक सेट हो गया, ये दूसरा सेट हो गया हमारे पास। ठीक है, यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स है, लेट्स से यहाँ पे आ, ले लेते हैं ए, यहाँ पे बी, यहाँ पे सी ले लिया मैंने, यहाँ डी ले लिया। ठीक है, यहाँ पे ले लेता हूँ वन टू थ्री फोर फाइव। ठीक है, ये मैंने कुछ एलिमेंट्स ले लिए। अब मान लीजिए मैंने ए को जो है इससे रिलेट कर दिया वन से, ठीक है, बी को मैंने टू से रिलेट कर दिया, सी को मैंने थ्री से रिलेट कर दिया, फिर से मैंने सी को फोर से रिलेट कर दिया और डी को मैंने फाइव से रिलेट कर दिया। ठीक है, इस सेट का नाम है ए, इस सेट का नाम है बी। अब बात देखिए ज़रा, पहली बात तो मैंने आपसे ये कहा था, पहली जो कंडीशन कही थी कि पहले सेट के सारे रिलेट होने चाहिए, तो all elements of A are related ये होना चाहिए। ठीक है, दूसरी बात यूनिकली रिलेट होना चाहिए, यूनिकली रिलेटेड कौन होना चाहिए यूनिकली रिलेटेड? पहले सेट के एलिमेंट, दूसरे सेट के एलिमेंट से मुझे लेना देना नहीं है कुछ। ठीक है, अब चेक करते हैं जरा। देखिए यहाँ पे पहले सेट के सारे रिलेटेड है, कोई दिक्कत नहीं है, राइट। ठीक है, दूसरी बात यूनिकली रिलेटेड है कि नहीं है, देखिए अगर आप पहले सेट में किसी एलिमेंट पे खड़े हो रहे हैं, लेट्स से आप ए पे खड़े हो गए आके, तो ए से दूसरी तरफ जाने के लिए एक रास्ता है, बी से दूसरी तरफ जाने के लिए एक रास्ता है, सी से दूसरी तरफ जाने के लिए एक रास्ता है, एक्सक्यूज मी। ठीक है, डी से दूसरी तरफ जाने के लिए, सी से एक्चुअली एक रास्ता नहीं है, सी से दो रास्ते हैं। तो अगर दो रास्ते हैं तो कंफ्यूजन है कि सी से मैं थ्री पे जाऊं, सी से मैं फोर पे जाऊं, कहाँ जाऊं। ठीक है, और function में कंफ्यूजन वाला वा, मामला नहीं होता, तो इसका मतलब है यूनिकली रिलेटेड नहीं है। तो यहाँ पे क्या लिखूंगा, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ as element C, element C is not uniquely related, uniquely Related, therefore the above relation is not a function. ठीक है, अगला वाला मैं एग्जांपल बनाता हूँ और पहले आप पॉज करके देख लेना भाई कि function है या नहीं है। ये मैंने एक सेट बना दिया, ये मैंने एक और सेट बना दिया। ठीक है, यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स ले लेते हैं। Let's say यहाँ पे मैंने ले लिया ए, यहाँ पे ले लिया मैंने बी, यहाँ पे ले लिया सी, यहाँ पे ले लिया डी, यहाँ पे ले लिया मैंने small A, small B, small C, small D, small E, small F. ठीक है, अब जो कैपिटल ए है वो मान लेते हैं स्मॉल ए से रिलेटेड है, जो कैपिटल बी है वो भी स्मॉल ए से रिलेटेड है। ठीक है, सी जो है लेट से वो सी से रिलेटेड है और डी जो है वो स्मॉल डी से रिलेटेड है। ठीक है, अब आप पहले थोड़ा सा Video को पॉज करना चाहते हैं पॉज कर लीजिए और आप ये देख के बताइए कि ये जो रिलेशन मैंने अभी आपको दिया ये function है या नहीं है। ठीक है, तो पॉज कर लीजिए पहले। ठीक है, आपको दो कंडीशन चेक करनी होती है, आपको पता है। चलिए, all elements of A are related, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है, पहले सेट के सारे एलिमेंट्स रिलेटेड है। ठीक है, तो यस it is a, अभी तो लग रहा है it is a function. Second check करते हैं यूनिकली रिलेटेड है या नहीं है। यूनिकली का मतलब होता है सेट ए में जितने भी एलिमेंट है उससे दूसरी तरफ जाने के लिए एक ही रास्ता होना चाहिए। तो देखिए, अगर मैं ए एलिमेंट पे खड़ा हूँ तो दूसरी तरफ जाने का एक रास्ता है, बी पे खड़ा हूँ तो एक रास्ता है जाने का, सी पे खड़ा हूँ तो एक रास्ता है, डी पे खड़ा हूँ तो एक रास्ता है। इसी को बोलते हैं यूनिकली रिलेटेड। ठीक है जी, तो yes it is uniquely related, hence it is a function. तो अभी तक जो Definition ये तो आपको समझ में आ गई होगी कि function होता क्या है। ठीक है, अब इसको थोड़ा सा और एक्सप्लोर करना है। अब इसमें बात आती है कि डोमेन क्या होता है। डोमेन क्या होता है? तो डोमेन बेसिकली एक सेट होता है, it is a set. ठीक है, कौन सा सेट होता है? अब इसको बोल सकते हैं it is a set of related elements of set A, या फिर आप ये बोल लो it is set ए। ठीक है, it is set A. Set A को ही डोमेन बोलते हैं। डोमेन बेसिकली सेट होता है, रिलेटेड एलिमेंट्स का सेट होता है रिलेशन में, लेकिन function में आप ये बोल लीजिए रिलेटेड एलिमेंट्स का सेट होता है पहले सेट से, या फिर आप ये बोल लीजिए कि पूरा सेट ए होता है, एक ही बात है क्योंकि सारे ही रिलेटेड होते हैं। ठीक है, तो यानी कि जो जितने भी ऊपर function थे उनमें जो डोमेन था वो बेसिकली सेट ए था। अब आती है बात कि what is range. Range क्या होता है? तो रेंज होता है set. It is a set of related elements, related elements From second set. Second set से जितने भी रिलेटेड एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है, उनका एक नया सेट बनाते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेंज बोलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, ये वाला जो एग्जाम्पल है, इसमें अगर मैं डोमेन की बात करूँ तो डोमेन में कह सकता हूँ कैपिटल ए, ठीक है, पूरा सेट ही होता है। और अगर मैं बात करूँ रेंज की, तो इस वाले एग्जाम्पल में जो रेंज हो गया वो भी एक सेट होता है, तो कर्ली ब्रैकेट्स में एलिमेंट्स रखेंगे, तो related elements from second set, तो ए हो गया, सी हो गया, डी हो गया, ठीक है, बस यही एलिमेंट हो गया, तो ये रेंज हो गया, ठीक है। इसके बाद आती है बात कोडोमेन की। ये तीन तरह की चीज़ है, domain, range and codomain, very important, ठीक है। धीरे धीरे हम इनको और एक्सप्लोर करेंगे, अभी बहुत बेसिक Definition से हमने स्टार्ट की है। तो कोडोमेन क्या होता है? कोडोमेन क्या होता है? It is second set, बस सिंपल। जो कंप्लीट सेकंड सेट होता है, it is second set, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? कोडोमेन बोलते हैं, ठीक है। रिलेशन में भी यही होता था, और रेंज जो ये है function, function में भी यही है। कोडोमेन क्या होता है? Complete second set. तो यहाँ पर अगर देखा जाए इस function में कोडोमेन क्या है? कोडोमेन है कैपिटल बी। अगर इससे पहले वाले एग्जाम्पल में देखा जाए, जैसे कि ये जो पहला वाला एग्जाम्पल ये function नहीं है, तो ये रिलेशन तो है, इसमें हम कोडोमेन डोमेन सब लिख सकते हैं, ठीक है ना। और अगर इससे पहले वाले में देखा जाए तो इससे पहले वाले में भी आप लोग लिख सकते हो, डोमेन कोडोमेन वगैरह सब आप लिख सकते हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कुछ बातें और करनी है आप लोगों से, जैसे कि देखिए function के कई सारे नाम हैं, आप ध्यान रखना, नोट करके मैं लिख रहा हूं। हम लोग function भी बोल सकते हैं, हम लोग कॉरेस्पॉन्डेंस भी बोल सकते हैं, कॉरेस्पॉन्डेंस, या हम लोग मैपिंग बोल सकते हैं। ये सब तीनों चीज एक होती है। और मैपिंग आर ऑल सेम, ये सब के सब क्या होते हैं? सेम होते हैं, ठीक है। इसको मैं एक रेक्टेंगल में डाल देता हूँ, इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट, आप ध्यान रखना, ठीक है। इसको मैं रेक्टेंगल में डाल रहा हूँ, आप भी जब नोट बनाएंगे तो प्रॉपरली बनाइए ये। चलिए ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट टॉपिक क्या, मतलब ये function ही चल रहा है, function को ही और एक्सप्लोर करेंगे अलग अलग तरीके से। तो अब ये जब मैपिंग बोल रहे हैं या कॉरस्पॉन्डेंस बोल रहे हैं, इन पे देखते हैं क्यों बोलते हैं ऐसा इनको। देखिए लेट से हमारे पास ये पहला सेट हो गया, ये दूसरा सेट हो गया, ठीक है। बेसिकली हम लोग जो function होता है उसको हम एक मिरर की तरह भी ट्रीट कर सकते हैं। जैसे कि ये मान लीजिए एलिमेंट हो गया वन, ये हो गया two, this is three, this is four, let's say five, ठीक है, here we have six, seven, eight, nine, ten, eleven, ठीक है। जरा इनको रिलेट भी कर लेता हूँ जल्दी से मैं।
चलिए ये रिलेट कर रहा हूँ मैं, मैंने वन को रिलेट कर दिया किससे, सिक्स से रिलेट कर दिया मैंने, ठीक है। टू को मैंने किससे रिलेट कर दिया, सेवन से रिलेट कर दिया। थ्री को मैंने रिलेट कर दिया एट से, ठीक है। फोर को मैंने रिलेट कर दिया लेट से नाइन से, फाइव को मैंने रिलेट कर दिया लेट से टेन से, ठीक है। सेट का नाम क्या क्या है, इस सेट का नाम है ए, इस सेट का नाम है बी, ठीक है। अब बेसिकली हम function को एक मिरर की तरह भी ट्रीट कर सकते हैं। Every function can be treated as a mirror, मतलब आप इसको एक मिरर की तरह ट्रीट कर लीजिए। अगर ये मिरर है, अगर ये मिरर है तो जो सेट ए है उसमें जो एलिमेंट्स है वो बिहेव करेंगे ऑब्जेक्ट की तरह। जैसे वन है, एक ऑब्जेक्ट है, मिरर के सामने, मिरर के सामने जो चीज़ होती है, जो पहले चीज़ होती है उसको बोलते हैं ऑब्जेक्ट, और जो उससे रिलेट होती है, जो उससे टकरा के मतलब उसकी जो परछाई बनती है उसे बोलते हैं इमेज बोलते हैं। तो जैसे यहाँ पे सिक्स है, ठीक है, देखिए मैं सिक्स को कह सकता हूँ, ये जो सिक्स है, this six, इसको मैं कह सकता हूँ image of one, image of one, ठीक है। जो सेवन है इसको मैं कह सकता हूँ इमेज ऑफ टू, ध्यान दीजिए, ठीक है। एट जो है इसको बोल सकता हूँ मैं इमेज ऑफ थ्री। ऐसा क्यों बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि जो function है वो मिरर की तरह बिहेव कर रहा है, ठीक है। और अगर मिरर की तरह बिहेव कर रहा है तो ये पहला एलिमेंट है, ये इनपुट की तरह काम कर रहा है, और जो इनपुट है और फिर ये आउटपुट आ रहा है, आउटपुट जो हो जाएगा वो इमेज होगा, ठीक है। ये तो होता है ना ऑब्जेक्ट एंड इमेज कहते हैं। तो यहाँ पे हम ऑब्जेक्ट वर्ड यूज़ नहीं करते, अभी मैं आपको नया वर्ड बताऊंगा, ठीक है। इसे बोलूँगा इमेज ऑफ फोर, इसे बोलूँगा इमेज ऑफ फाइव। अच्छा, इलेवन को मैं किसी का इमेज नहीं कह सकता। तो बेसिकली इमेजेस क्या होते हैं, जो रिलेटेड एलिमेंट्स होते हैं सेकंड सेट के, उनको बोलते हैं हम लोग इमेजेस। अगर हम इनको इमेजेस बोलते हैं, जो रिलेटेड एलिमेंट है सेकंड सेट के, अगर हम इनको इमेजेस बोलते हैं तो इनको बोलते हैं प्री इमेजेस। ये जो एलिमेंट्स है, ठीक है, जो यहाँ पे एलिमेंट्स है, जैसे कि वन हो गया, ठीक, ऐसी एरो लगा रहा हूँ मैं, पर ये एरो तो मैं आपको दिखाने के लिए लगा रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। ये ये हो गया फोर, ये हो गया five. These all are pre images, इनको कहते हैं प्री इमेजेस, ठीक है। इनमें जितने भी रिलेटेड है इनको बोलते हैं इमेजेस, और पहले सेट में जो भी रिलेटेड है, बल्कि सारे रिलेटेड होंगे, उनको बोलते हैं प्री इमेजेस। जैसे मैं वन को कह सकता हूँ प्री इमेज ऑफ सिक्स, टू को कह सकता हूँ प्री इमेज ऑफ सेवन। तो इतनी बात शायद आपको समझ में आ गई है। अब थोड़ा सा मैं Definition को, डोमेन की जो Definition थी उसको जरा रिवाइव करता हूँ, उसको थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ मैं। अब मैं आता हूँ कि भाई डोमेन क्या होता है, ठीक है, दोबारा से बात करते हैं डोमेन क्या होता है। डोमेन तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, कंप्लीट सेकंड सेट होता है। आप इसमें एक चीज़ और लिख सकते हो, आप लिख सकते हो कि it is a set of pre images. Pre images के सेट को हम लोग बोलते हैं डोमेन, ठीक है। फिर बात आती है रेंज की। रेंज क्या होता है, इसको हम लोग बोल सकते हैं it is a It is a set of images, set of images को बोलते हैं, ठीक है। कोडोमेन में कोई फर्क नहीं पड़ा, कंप्लीट सेकंड सेट। अब आप एक चीज़ देखिए, जब हम mathematics पढ़ते हैं ना तो हम ज़्यादा से ज़्यादा सिंबल्स का यूज़ करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे कभी इज इक्वल टू आता था ना, इज इक्वल टू, कभी हमें ये लिखना होता था तो हम इतना बड़ा नहीं लिखते थे, हम इसके लिए एक सिंबल बना चुके थे, ये वाला सिंबल। अब आपने इलेवेंथ में पढ़ा है बिलोंग्स टू, ठीक है, बिलोंग्स टू हम इतना बड़ा नहीं लिखते थे, बिलोंग्स टू में हम लोग ये वाला सिंबल लगा देते थे। बात समझ आ गई? तो मैथ्स जो बेसिकली लैंग्वेज है वो लैंग्वेज ऑफ सिंबल्स है, तो हम लोग सिंबल्स का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अब हम लोग कैसे दिखाते हैं, देखिए अगर मैं बोलना चाहता हूँ कि जो सिक्स है, अगर मैं बोलना चाहता हूँ, नोट कर लीजिए ये, अगर मैं ये बोलना चाहता हूँ कि सिक्स इज इमेज ऑफ वन, तो इतना बड़ा ना बोल के मैं ऐसे ही बोल सकता हूँ कि वन के ऊपर एक function अप्लाई हुआ तब जाके मुझे सिक्स मिला। मतलब वही है, लिखने का तरीका बदल गया है। वन के ऊपर function, function यानी मिरर अप्लाई हुआ, वन के ऊपर, देखिए ये वन के ऊपर मिरर एफ अप्लाई हुआ तब जाके हमें सिक्स मिला, ठीक है। इसको ये नहीं पढ़ते कि एफ और वन मल्टीप्लाई हो रहे हैं, इसको हम पढ़ते कि F is applied over one, ठीक है, तब जाके हमें सिक्स मिला। इसी तरह अगर मैं लिखूंगा seven is image of let's say two, तो इतना बड़ा ना लिख के मैं ऐसे लिख सकता हूँ F two is equal to seven. तो थोड़ा सा आपको आइडिया लग गया होगा। इसी चीज़ को अगर हम आगे बढ़ाते हैं तो हम लोग लिख सकते हैं F three is equal to eight, and मैं ऊपर से लिख रहा हूँ, यहाँ से देखिए, यहाँ से जो जिससे रिलेट हो रखा है, ऊपर जो एग्जाम्पल है वो ले रहा हूँ। एफ फोर की वैल्यू कितनी है, नाइन, ठीक है, एंड एफ फाइव की वैल्यू कितनी है, टेन, ठीक है। अब ध्यान से देखते रहिए, ऊपर वाले एग्जाम्पल को मैं कॉपी करता हूँ अभी, देखते हैं कॉपी कैसे करते हैं इसको, यहाँ से शायद कॉपी हो जाएगा, चलिए देखते हैं। तो एक मिनट गाइस, ये चलिए ये कॉपी हो जाएगा अब शायद यहाँ से, ये हो गया कॉपी, बहुत बढ़िया। अब आते हैं इसको नीचे पेस्ट करते हैं क्योंकि इस एग्जांपल की अभी हमें ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। ये मार दिया पेस्ट, ठीक है, दोबारा से आ गया। अब देखते हैं, जरा ध्यान देना, देखिए ये जो मैंने इमेजेस वगैरह लिखे हुए हैं, इमेज ऑफ वन, इनको रिप्लेस कर रहा हूँ अब मैं, इनके लिए मैंने mathematics बना ली है, तो मैं इनको कुछ इस तरह लिख सकता हूँ। अब बस एक मिनट मुझे मिटाने दीजिए, फिर देखते हैं। चलिए मिट गया है, बहुत बढ़िया। इसको मैं लिख सकता हूँ एफ वन, सिक्स की जगह पे मैं लिख सकता हूँ एफ वन, इसको मैं लिख सकता हूँ एफ टू, इसको मैं लिख सकता हूँ एफ थ्री, इसको मैं लिख सकता हूँ एफ फोर, इसको लिख सकता हूँ मैं एफ फाइव। इलेवन को मैं एफ कुछ भी नहीं लिख सकता क्योंकि इलेवन जो है, इलेवन किसी एलिमेंट से रिलेटेड नहीं है, किसी एलिमेंट के ऊपर function अप्लाई होकर तब जाके हमें नहीं मिला ये, ठीक है। तो अब एक चीज़ देखिए, जो सेट ए है इनके एलिमेंट्स को मैं जनरली स्मॉल एक्स से डिनोट कर सकता हूँ। मतलब अगर कोई बोलेगा कि स्मॉल एक्स, मतलब ऐसे लिख सकता हूँ मैं, देखिए जरा सेट ए क्या है, सेट ए जो है वो एक्स एलिमेंट्स है उसके अंदर, और एक्स है क्या, एक्स जो है नेचुरल नंबर है। कैसे नेचुरल नंबर है, लेस देन सिक्स, ठीक है। तो सेट बिल्डर फॉर्म में लिख दिया, यानी कि जो एक्स है, जो अगर मैं बोलता हूँ स्मॉल एक्स, तो स्मॉल एक्स बेसिकली ये एलिमेंट्स हैं वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। इसी तरह सेट बी के एलिमेंट्स को हम जनरली वाई बोलते हैं। तो वाई क्या है, वाई भी जो है वो नेचुरल नंबर है। कैसे नेचुरल नंबर है, वो नेचुरल नंबर जो है फाइव से ग्रेटर है और XII से लेसर है, ठीक है। तो सेट ए के एलिमेंट्स को हम लोग क्या बोलते हैं, एक्स बोलते हैं। सेट बी के एलिमेंट्स को क्या बोलते हैं, वाई बोलते हैं जनरली, ठीक है। अब मैंने ये ऊपर तो लिखा ही था, अगर आप लोगों को पता हो तो ये मैंने लिख रखा था कि जब हमने वन के ऊपर एफ अप्लाई किया तो हमें सिक्स मिला, जब हमने टू के ऊपर एफ अप्लाई किया तो हमें सेवन मिला, जब हमने थ्री के ऊपर एफ अप्लाई किया तो हमें एट मिला, जब हमने फोर के ऊपर एफ अप्लाई किया तो हमें नाइन मिला, और लास्टली जब हमने फाइव के ऊपर एफ अप्लाई किया तो हमें टेन मिला। तो इतना बड़ा ना लिख के मैं इसको जनरलाइज कर सकता हूँ, ठीक है। मैं क्या बोलूँगा कि जब हमने x के ऊपर, मैंने ऑलरेडी बता दिया x जो है वो एक एलिमेंट है, जब हमने x के ऊपर f apply किया तो बेसिकली मुझे मिल गया y, ठीक है। अब आप जरा ध्यान से समझिए, देखिए जो सिक्स है, जो सिक्स है इसको मैं बोल सकता हूँ एफ एक्स, जो सेवन है इसको भी बोल सकता हूँ एफ एक्स, क्योंकि ये x के ऊपर अप्लाई करने के बाद मिला है, x की वैल्यू वहाँ पे वन है, ठीक है। तो सिक्स को बोल सकता हूँ एफ एक्स, सेवन को बोल सकता हूँ एफ एक्स, एट को बोल सकता हूँ एफ एक्स, नाइन को बोल सकता हूँ एफ एक्स, टेन को बोल सकता हूँ एफ एक्स, लेकिन इलेवन को मैं एफ एक्स नहीं बोल सकता। लेकिन y मैं किसको बोल सकता हूँ y, सिक्स को बोल सकता हूँ y, सेवन को y, एट को y, नाइन को y, टेन को y, इलेवन को y, ठीक है, क्योंकि y जो है वो सेकंड सेट के एलिमेंट है। अब जरा बहुत ध्यान से सुनना, देखिए जी, ये जो मैंने जनरलाइज करके लिखा है ना, इनमें जरा ये जो लिखा हुआ है एफ एक्स क्या है, वाई क्या है, इनको समझने की कोशिश करते हैं। देखिए ये जो एक्स है, ये जो एक्स है बेसिकली ये पहले सेट के एलिमेंट है। तो ये जो पहले सेट के एलिमेंट्स हैं ये बेसिकली प्री इमेजेस हैं, और जो प्री इमेजेस है उनको मैं इनपुट भी बोल सकता हूँ। अब मैं इनपुट क्यों बोल रहा हूँ अभी थोड़ी देर में बताऊंगा, ठीक है। ये जो एफ है ये नेम ऑफ function है, नेम ऑफ function, ठीक है। ये जो एक लाइन लिखी गई है इससे काफ़ी सारी चीज़ सामने आती है। और ये जो एफ एक्स है, एफ एक्स क्या था याद कीजिए, एफ एक्स था सेकंड सेट के element, F one, F two, F three. F one का मतलब पहला नहीं है, पहले सेट का एलिमेंट नहीं है, वन है उसमें से पहला बस। तो जो एफ एक्स है पूरा, दिस इज आउटपुट, आउटपुट. और वाई क्या है, वाई है element of second set, second set, ठीक है। अच्छी तरह नोट कर लीजिए, Video को पॉज कर लीजिए, इसको बार बार देखिए, समझिए, नहीं आता है मुझे बताइए, ठीक है। अब ये हो गया।
तो इतनी बात होगी। अभी मैंने इसमें इनपुट शब्द यूज़ किया। इनपुट क्यों बोलते हैं? देखिए Function को हम एक मशीन की तरह भी ट्रीट करते हैं। लेट्स से ये एक मशीन है, ठीक है, हर मशीन में कुछ ना कुछ इनपुट होता है। लेट्स से ये इनपुट हो गया, और हर मशीन में कुछ ना कुछ आउटपुट होगा, सही बात है। तो जो भी इनपुट पॉसिबल होते हैं, जितने भी इनपुट पॉसिबल होते हैं किसी मशीन में, उन इनपुट्स के कलेक्शन को हम लोग डोमेन बोलते हैं। ये हो गया Function, मशीन हो गया Function, और कुछ ना कुछ आउटपुट आएगा। इनपुट के कलेक्शन को हम लोग बोलते हैं डोमेन। इनपुट का कलेक्शन यानी प्री इमेजेस का कलेक्शन। Function के टर्म में लिखेंगे, ठीक है, तो हम लोग बोलेंगे कि प्री इमेजेस का कलेक्शन, और हम इनको जो प्री इमेजेस होते हैं इसके एलिमेंट्स को हम लोग इनपुट भी बोलते हैं, और इनपुट के सारे कलेक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, डोमेन बोलते हैं। इनपुट के सेट को हम लोग क्या बोलते हैं, डोमेन बोलते हैं, ठीक है। तो बेसिकली होता क्या है, जैसे अगर कोई Function है, हर Function में कुछ ना कुछ इनपुट होता है और कुछ ना कुछ आउटपुट जनरेट होता है, ठीक है। तो हर Function जो है वो एक मशीन की तरह है। अब मैं आपको डोमेन के और एग्जाम्पल समझाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं एक शोरूम में जाता हूँ, लेट से मैं सुजुकी के शोरूम में जाता हूँ, वहाँ पे मैं एक गाड़ी लेके जाता हूँ होंडा की, लेट से एक्टिवा लेके चला गया, और मैंने उनको कहा कि मुझे इसकी सर्विसिंग करवानी है। तो आप खुद सोचिए, होंडा की गाड़ी सुजुकी के शोरूम में या सुजुकी के सर्विस सेंटर में क्या सर्विस करेंगे? नहीं करेंगे, ठीक है ना। क्यों नहीं करेंगे? वो बोलेंगे सॉरी ये हमारे डोमेन में नहीं लाया करता। डोमेन में नहीं लाया करता मतलब देखिए उनके लिए प्री डिफाइंड है कि उनके शोरूम में सिर्फ सुजुकी की गाड़ी आएंगी, सुजुकी के जो अलग अलग मॉडल है, अलग अलग बाइक्स है, अलग अलग टू व्हीलर्स है, उन्हीं के उन्हीं का उन्हीं की सर्विस हो सकती है। तो वो उनके डोमेन एरिया में डिफाइंड नहीं है। डोमेन का मतलब होता है सेट ऑफ इनपुट्स जो उनको अलाउड है, ठीक है ना। या मान लीजिए मैं किसी कॉलेज में एडमिशन लेने जाता हूँ, मैं उनको बोलता हूँ कि मुझे एक पर्टिकुलर कोर्स करना है, लेट से मुझे बीटेक करना है। उन्होंने कहा ठीक है कोई बात नहीं बीटेक हो जाएगा। मैंने कहा एमबीए करना है, उन्होंने कहा ठीक है कोई बात नहीं हो जाएगा, एमबीए भी हो जाएगा, बीएससी करना है हो जाएगा। फिर मैंने उन्हें कहा कि मुझे बीई करना है, ठीक है, बैचलर्स ऑफ इंजीनियरिंग वो करना है। तो उन्होंने कहा सॉरी हमारे डोमेन एरिया में लाई नहीं करता। तो डोमेन का मतलब होता है बेसिकली जो पॉसिबल इनपुट्स किसी चीज़ में अलाउड है, ठीक है ना। तो ये तो हो गया इनपुट। हर Function में कुछ ना कुछ इनपुट होगा, कुछ ना कुछ आउटपुट जनरेट होगा, और Function में ना हर इनपुट पे आउटपुट डिफाइंड होता है। ऐसा नहीं होता कि कुछ भी आउटपुट आ सकता है, ठीक है। मतलब हमें पहले से ही पता रहेगा इस इनपुट के लिए आउटपुट आएगा, इस इनपुट के लिए आउटपुट आएगा, ये पहले से पता होता है। अगर ये बात नहीं पता होगी, कोई कंफ्यूजन होगा तो उसे Function नहीं बोलेंगे। जैसे आप याद कीजिए मैंने कहा था कि एक एलिमेंट एक ही से रिलेट होगा। जैसे मैंने ऊपर एग्जाम्पल दिया था सी जो है, ठीक है, वो दो अलग अलग एलिमेंट से रिलेट हो रहा था, तो वो, तो वो Function नहीं हो सकता, क्योंकि अगर एक एलिमेंट दो आउटपुट से रिलेट होगा इसका मतलब एक इनपुट पे कुछ भी आउटपुट आ सकता है, और वो Function के लिए ठीक नहीं है, वो मशीन के लिए ठीक नहीं है। मैं इनपुट तो सही भेज रहा हूँ और आउटपुट कुछ और आ रहा है, ठीक है ना। तो Function को हम एक मशीन की तरह भी ट्रीट करते हैं, और जब मशीन की तरह ट्रीट करते हैं जो इनपुट्स का सेट होता है उसे हम लोग डोमेन बोलते हैं। तो इसलिए मैं कह रहा था F X is equal to Y में जो एक्स है वो इनपुट है ठीक है, जो एफ एक्स है, आप एफ एक्स याद कीजिए सेकंड सेट के एलिमेंट थे, जो रिलेटेड एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है, इसको बोलते हैं आउटपुट। ठीक है, एफ जो होता है ये होता है नेम ऑफ function, नाम कुछ भी हो सकता है, नॉर्मली हम लोग function का नाम एफ रखते हैं, जी एच पी कुछ भी रख सकते हैं। और वाई जो होता है वो एलिमेंट ऑफ सेकंड सेट होते हैं, एलिमेंट ऑफ सेकंड सेट। ठीक है, अब एक बार जरा पीछे जाते हैं, ये देखिए मैंने यहाँ पे मार्क कर रखा है, यहाँ पे देखिए मैंने आपको बताया था मैं सिक्स को बोल सकता हूँ एफ एक्स, सेवन को बोल सकता हूँ एफ एक्स, एट को बोल सकता हूँ एफ एक्स, नाइन को बोल सकता हूँ, टेन को बोल सकता हूँ एफ एक्स, लेकिन इलेवन को नहीं बोल सकता क्योंकि इलेवन किसी से रिलेट नहीं है। तो वही बात नीचे बताई गई है, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे, हम कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से इनको समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है, और वो हम करेंगे अपने अगले Video में। तो इससे पहले आप इसको कई बार देख लीजिए, रिवाइज कर लीजिए अच्छे से, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, और फिर हम मिलते हैं आपसे अगले Video में। Thank you.